नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे गुलाम वंश के बारे में और इसके मतलब पूरे वंशजों के गुलाम वंश की स्थापना 1206 ईस्वी में Qutubuddin Aibak ने किया था, जो कि गौरी का गुलाम था।
देखिए बारे में।
जो गौरी जो था वो भारत में जितने भी प्रदेश उसने जीते थे वो अपने गुलाम को सौंप कर, यानी Qutubuddin Aibak को सौंप सौंप कर गजनी लौट गया और उसका पूरा जो भारत में विजित प्रदेशों का पूरा कार्यभार था वो आ, उसके गुलाम Qutubuddin Aibak पर।
गुलाम
की स्थापना बारह सौ छः ईस्वी में Qutubuddin Aibak ने किया था और इस और ये अब जो है अपनी राजधानी लाहौर में बनाई थी। और कुतुब मीनार जो दिल्ली में है उसका नींव भी डाला था Qutubuddin Aibak ने ही डाला था। देखिए, हमारा जो प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय था, जहाँ से विदेशों से भी बच्चे वहाँ पढ़ने आते थे, शिक्षा ग्रहण करने आते थे, उसको ध्वस्त लगा ध्वस्त कर दिया था, यानी आग लगा दिया था इसी Qutubuddin Aibak के सेनापति Bakhtiyar Khilji ने पूरा मतलब उसको ध्वस्त कर दिया, पूरा आग लगा दिया। जहाँ बच्चे पढ़ने आते थे मंदिर को, शिक्षा के मंदिर को इसने जला कर राख कर दिया। कितना बड़ा चट्टा था ये। देखिए, Qutubuddin Aibak की जो मृत्यु हुई है वो 1210 ईस्वी में चौगान खेलते समय मतलब घोड़ा से गिर के इसकी मृत्यु हो जाती है Qutubuddin Aibak की। Qutubuddin Aibak की मृत्यु के बाद इसका जो उत्तराधिकारी था Aram Sa, वो जो है लाहौर की गद्दी पर बैठा बैठा। इसने जो है आठ महीनों तक ही शासन किया शासन किया। इसको Aram Sa को, Aram Sa जो था इसकी हत्या Iltutmish ने 1211 ईस्वी में कर दिया। इसका मतलब कि Aram Sa का काम निपटा के और ये खुद गद्दी पर बैठ गया। यानी कि राजा बनने के लिए उस ज़माने में बाप बेटा जो है बाप के भी हत्या कर देता था। बाप बे, मतलब कि बाप बेटा कुछ नहीं हो जा होता था राजा बनने के लिए। तो वही Aram Sa की जो है हत्या कर देता है Iltutmish और खुद जो है बारह सौ ग्यारह में वो मतलब कि दिल्ली के गद्दी पर बैठ जाता है। और इस Iltutmish जो है वो पहले तो गुलाम गुलाम वंश का जो राजधानी था वो, वो लाहौर था, लेकिन इस Iltutmish ने लाहौर से जो है अपनी राजधानी दिल्ली स्थानांतरित किया। Iltutmish की मृत्यु अप्रैल 1236 में हो जाती है। इसके बाद जो इसका पुत्र है रुकनुद्दीन फिरोज, ये दिल्ली ये दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। लेकिन यह जो था ये अयोग्य शासन शासक था, यानी कि यह मतलब कि राजा के पास जो भी गुण होते हैं राज्यों के चलाने के लिए इसके पास नहीं था। रुकन रुकन रुकनुद्दीन, ऐसे ऐसे नाम है, बोलने में प्रॉब्लम हो रहा है। रुकनुद्दीन फिरोज जो था यह एक अयोग्य शासक था, यानी कि यह राज्य को सही ढंग से चला चलाने में असमर्थ था। यह पूरा राज्य का कार्यभार इसकी मम्मी जो है संभालती थी, अम्मा संभालती थी। जिसके बाद कुछ तुर्की अमीरों ने मतलब कि इसको जो है अयोग्य शासक के मतलब अयोग्य शासन के चलते इसको जो है दिल्ली के गद्दी पर से हटाकर और प्रथम जो मुस्लिम शासिका थी रजिया बेगम, उसको क्या काम करता है, दिल्ली की गद्दी पर बैठा देता है सब। रजिया बेगम ने पर्दा प्रथा का त्याग त्याग भी किया। उसने जो है मर्दों की तरह चोगा पहन के और खाली मुंह जो दरबार में जाने लगी, जिसका विरोध अमीर तुर्कों ने किया। फिर उसको भी जो है हत्या करवा हत्या करवा दिया। कैथल के पास डाकुओं से मतलब कि भिड़वा के उसका भी काम निपटा दिया तेरह अक्टूबर बारह सौ चालीस ईस्वी में रजिया बेगम का। और उसके बाद जो है बहराम शाह को दिल्ली का सुल्तान बनाया गया। फिर बहराम शाह की भी हत्या है वो बारह सौ बारह सौ बयालीस ईस्वी में कर दी जाती है। बहराम शाह की मृत्यु के बाद अलाउद्दीन मसूद शाह जो है वो जो है गद्दी पर बैठता है, दिल्ली की गद्दी पर बैठता है। लेकिन बलबन जो है, बलबन इसको एक बारह सौ छियालीस में एक षड्यंत्र में फंसा के दिल्ली की गद्दी पर से हटा देता है और नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह को बारह सौ छियालीस में दिल्ली का सुल्तान बना बना देता है। और बलबन जो है अपना बेटा का शादी, सॉरी बेटी का शादी नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह से ही कराता है। बाद में बलबन खुद जो है बारह सौ छियासठ ईस्वी में दिल्ली का सुल्तान बन बन जाता है। और इसने नवरोज़ उत्सव की शुरुआत ने शुरुआत बलबन नहीं किया था। यह बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आते हैं कि नवरोज़ उत्सव की शुरुआत किसने किया था, तो बलबन ने, याद रखिएगा हमेशा। देखिए प्रसिद्ध कवि जो थे अमीर खुसरो और अमीर अमीर हसन, ये बलबन के ही मतलब कि दरबारी थे, मतलब दरबारी कवि थे। गुलाम वंश का जो अंतिम शासक हुआ, लास्ट शासक हुआ, वो हुआ समुद्दीन कैमूर्स। इस इसके बाद गुलाम वंश चौपट हो गया, ख़त्म हो गया। इसके बाद चालू होता है खिलजी वंश, जिसके बारे में हम आगे की वीडियो में जानेंगे। I hope कि आप मतलब गुलाम वंश के बारे में समझे होंगे। देखिए गुलाम वंश के पूरा वंशजों का वंशजों के याद करना बहुत आसान है। देखिए पहला इसका मतलब कि स्थापना किया था Qutubuddin Aibak. Qutubuddin Aibak के बाद इसका जो उत्तराधिकारी था वो आराम शाह हुआ। आराम शाह जब इसको जब हत्या कर दिया Iltutmish ने, तो Iltutmish खुद जो है दिल्ली की गद्दी पर बैठा और Iltutmish की Iltutmish की जब मृत्यु हो जाती है तो इसका बेटा जो है रुकनुद्दीन फिरोज वो गद्दी पर बैठता है। रुकनुद्दीन फिरोज की जो था ये यह एक अयोग्य शासक था, जिसके चलते अमीर अमीर तुर्कों ने इसको हटाकर और रजिया बेगम को दिल्ली का सुल्तान नियुक्त कर देता है। जिसके बाद रजिया बेगम जो है पर्दा पर्दा का त्याग करता है, चाहे उसका मतलब कि शास, शासन जो है तुर्की अमीरों को पसंद नहीं पड़ता, तो इसको भी लटकवा मतलब कि हत्या करवा देता है। और इसके बाद बहराम शाह को दिल्ली का शासक बनाता है। बहराम शाह की जब मृत्यु होती है तो इसके बाद बहराम शाह की भी हत्या करवा देता है। उसके बाद जो है दिल्ली का सुल्तान हाँ किधर गया, अलाउद्दीन मसूद शाह बनता है। अलाउद्दीन मसूद शाह को मतलब जी बलबन ने षड्यंत्र में फंसा के नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह को दिल्ली का सुल्तान नियुक्त करता है। नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह को अपना बेटी से शादी कराता है और नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह के बाद जो है खुद जो है बलबन दिल्ली का दिल्ली का शासन पर बढ़ता है। और लास्ट जो है आ, मतलब कि शासक है गुलाम वंश का, वो है समुद्दीन कैमूर्स। मतलब नाम याद करने का बहुत आसान है। I hope कि आप इसके बारे में जाने होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों में दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।